हेलो दोस्तों, अगर आप लोग भी बिहार बोर्ड 2024 में इंटर का एग्जाम दिए हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आपके मन में यह जरूर डाउट होगा कि किस दिन आपका रिजल्ट आने वाला है। यानी कि 2024 में जो भी इंटर का स्टूडेंट सब एग्जाम दिए हैं उन लोगों को ये इंतजार होगा कि रिजल्ट किस दिन आने वाला है। तो इस वीडियो में आपको रिजल्ट का डेट बताया जाएगा, यानी कि किस डेट का आपका रिजल्ट आएगा, किस दिन का आपका रिजल्ट आएगा। उसके साथ ही आपको चार ऐसा पॉइंट को समझाया जाएगा कि अगर आप लोग इसको समझ लेते हैं तो आपका नंबर कितना आएगा वो आप लोग अनुमान लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आप लोग बिहार बोर्ड 2024 में इंटर का एग्जाम दिए हैं तो आपका एग्जाम एक से लेकर यानी कि एक से लेकर 12 फरवरी तक हो गया होगा, यानी कि लगभग एक से लेकर 12 फरवरी के बीच में आपका एग्जाम जो है यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। तो एग्जाम यहाँ पे क्लियर होने के बाद में बात आता है कॉपी चेक का, यानी कि आप लोग एग्जाम दे देते हैं उसके बाद सोचते होइएगा कि आपका कॉपी किस प्रकार से चेक होगा और कब से चेक होगा। यानी कि कॉपी चेक का प्रक्रिया जो है तेईस फरवरी से लेकर चार मार्च तक खत्म हो चुका है, यानी कि आपका जो कॉपी वहां पे चेक हुआ है तेईस फरवरी से लेकर वहां चार मार्च तक कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद केंद्र का बात करते हैं, यानी कि केंद्र का बात करते हैं तो यहाँ 200 केंद्र बनाए गए थे, यानी कि कॉपी चेक करने के लिए यहाँ पे 200 केंद्र बनाए गए थे, जिसमें आपका वहां पे पच्चीस हजार शिक्षक थे, यानी कॉपी चेक करने वाले जो भी शिक्षक होते हैं वो टोटल पच्चीस हजार थे और केंद्र यहाँ पे 200 बनाया गया था। आपका जो है यहाँ कॉपी चेक का प्रक्रिया यही है, तेईस फरवरी से लेकर चार मार्च तक आपका कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद केंद्र बनाया गया था 200, जिसमें लगभग पच्चीस हजार शिक्षक थे वहां पे कॉपी चेक करने वाले। तो कॉपी चेक करने का प्रक्रिया पहले कैसा रहता था कि बच्चा अगर कम भी पढ़े हुआ है, राइटिंग बनाकर आता था तो उसका राइटिंग पे भी डिपेंड करता था। लेकिन अब क्या है कि अगर आपका राइटिंग अच्छा नहीं है लेकिन आप लोग वहां पे सही सही लिख कर आए होइएगा तो आपका नंबर अच्छा मिल जाएगा। और इस बार जो भी बच्चा कम लिख कर आए होंगे फिर भी उनका नंबर अच्छा आने वाला है, तो इसलिए आप लोगों को टेंशन लेने की बात नहीं है, यहाँ पे आपको अच्छा नंबर मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि टॉपर वेरिफिकेशन, यानी कि टॉपर लोग को वेरिफिकेशन के लिए कब बुलाया जाएगा। तो टॉपर्स को बुलाने के लिए आपको यहाँ पे कॉल किया जाता है, यानी कि आप लोग जो भी वहां पे मोबाइल नंबर दिए होइएगा उस पर कॉल जाएगा। इसलिए आप लोग हमेशा मोबाइल पे ध्यान दीजिएगा, यानी कि कभी भी आपके पास कॉल जा सकता है, कॉल को वहां पे रिसीव करना है। और इस बात को ध्यान में रखना है, कहीं से अगर कॉल आए और बोला जाए कि आपको इतना पैसा लगेगा टॉप करा दिया जाएगा, तो वहां पे आपको फंसना नहीं है। बहुत सारा फ्रॉड इस प्रकार से होता है, तो आपको क्या करना है, वहां पे इस प्रकार से फंसना नहीं है। टॉपर्स के लिए वहां पे कॉल जाएगा बिहार बोर्ड की ओर से, वहां पे कोई पैसा नहीं मांगा जाता है, वहां पे कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। तो यहाँ कॉल आने की प्रक्रिया रहेगा लगभग दस से बारह तेरह तारीख तक वहां पे आपका कॉल का प्रक्रिया खत्म हो जाएगा। और टॉपर वेरिफिकेशन का लगभग लास्ट डेट माना जाए तो 18 तक आपका क्या होगा कि टॉपर वेरिफिकेशन वहां पे समाप्त हो जाएगा और टॉपर वेरिफिकेशन के समाप्त होते ही दो से तीन दिन बाद आपका रिजल्ट आ जाता है। तो इससे आप लोग अनुमान लगा सकते हैं। यहाँ पे टॉपर वेरिफिकेशन के लिए जो भी कॉल जाएगा वहां पे लगभग 10 से 12 13 तारीख तक आपको कॉल जाएगा। उसके बाद 18 तारीख तक इसका प्रक्रिया यहाँ पे समाप्त हो जाएगा। अब रिजल्ट की बात करते हैं तो रिजल्ट लगभग आपका 20 से 21 तारीख तक आ जाना चाहिए। ये आप लोग माइंड में बैठा लीजिएगा कि रिजल्ट आपका लगभग 20 से 21 तारीख तक आ जाना चाहिए। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है। इसके साथ ही आपको रिजल्ट का टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप लोग वहां पे कम भी लिखे होइएगा फिर भी आपको रिजल्ट अच्छा आने का इस बार चांस है, क्योंकि इस बार बहुत ही अच्छा नंबर दिया जाएगा। तो इस वीडियो में आप लोग जो भी समझे हैं इस चीज को आपको माइंड में बैठा कर रखना है। I hope कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.